सो हलो गाइस दोस्तों आज हमारे पास है कमाल का प्रोजेक्टर जो की ब्लिट्स उल्प की तरफ से आता है इस वीडियो में इसकी हम कम्प्लीट रिव्यू करेंगे अन्बॉक्सिंग करेंगे आपको बताएंगे इसका सारे फीचर स्पेसिफिकेशन्स फिलहाल यह जो मॉड यहां पर एक विंडो दिया है जिसे आप बंद कर सकते हैं प्रोडेक्शन के लिए दिया गया फिलाल और यह जो है आपका कुछ यूजर मैनुल से बॉक्स के इंदर और क्या क्या आपको बचाते हैं अब जब पढ़ने की जुरूत नहीं आपको हम सारे चीज़ें गाइड कर देंगे आपको इस वीडियो में की क्या क्या करना है चैसे अपरेट करना है यह का रिमोट कंटूलर ऑर इस के साजाइधे अपको मिलता है और यह जो है आपका एक बहुत स्क्रेदें तो यह हैं साफ कर सकते हैं। यह है ग्रीटिंग्स कार्ड जो कि वेलकम करता है ब्लिट्स वुल्फ आपको आए आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि और क्या क्या चीजे कर सकते हैं सबसे पहले प्रोजेक्टर की बात करते हैं तो उपर में ब्रैंडिंग है इसकी यहां पे बहुत सारे फिजिकल इसके बाद आप में जा सकते हैं आप लेफ्ट राइट या फिर आप बैक या कुछ भी कर सकते हैं वो सारे चीजों को आप कर सकते हैं तो आप आपको हम बताते हैं कि यहां पे की स्टोन करेक्शन का भी ऑप्सन दिया गया जो कि आप प्लस में ना सिफ्टीन डिग्री वर और 2 जिसमें कि आप कुछ भी पेंड्राइब लगा सकते हैं और HDMI केबल आप लगा के वहां से कर सकते हैं यहां सेंसर है और इधर जो है आपका अगर बात करते हैं यहां पर पीछे साइड में तो आपको ट्राइपोड माउंट दिया गया है और यह 50 आपका वाट पावर कंज्यूम करता है इसके अलावा रेजलिशन की बात करें तो नेटिव रेजलिशन इसका 800 इंटू 480 पिक्सल है लेकिन यह अगर से कनेक्ट कर सकते हैं तो आप उसमें 1080 पिक्सल के भी वीडियो चला सकते हैं चे तरीके से अब जलिए इस प्रोजेक्टर को हम प्रोजेक्टर करते हैं दिवाल के ऊपर और जो कि हमारे दिवाल जो है बिल्कुल वाइट है और उसके प्रोजेक्टर के देखेंगे टेस्ट करेंगे light condition में और dark condition में भी कैसा ये quality देता है जो color का quality है वो natural है या नहीं वो सब कुछ इसमें आपको हम test करके बताएंगे दोस्तों इसके अलबा कितना बहतरीन quality देता है कितना resolution देता है वो सब कुछ आपको हम यहां बताएंगे तो सबसे पहले बताएंगे कि आप इसे चार-पाँच मूट फे अपरेट कर सकते हैं सबसे पहला आप चाहें तो screencast कर सकते हैं आपके पास इसमें inbuilt wifi है और आपको कोई cable करेंट करके जोड़त नहीं अगर आप smartphone से या laptop से आप चाहते हैं project करना तो तो आप YouTube या फिर इसके गैलरी के फोटोज, images, video सब कुछ को project कर सकते हैं इसके लगा second चीज आप HDMI cable से laptop या फिर आप DTH उगारा से करनक करके TV को या फिर laptop में video को play कर सकते हैं demo के लिए मैंने यहाँ पर HDMI से cable connect कर आपको दिखाऊंगा इसमें एक video play करके आपको दिखाऊंगा कैसा quality यह दे रहा है आपको फिलाल इसे आप remote controller से भी स्थमाल कर सकते हैं और चाहे तो आप इसमें जो buttons हैं उसको भी स्थमाल कर सकते हैं स्टार्ट करते हैं daylight condition में कि कैसा यह quality देता है तो यह देखे मैंने projector on कर दिया है और blitz wolf आपको screen पर आगया दिख रहा है परदे के ऊपर हमने फिलाहाल दिवाल प्रजेक्ट किया no signal आ रहा है और यहां से आपको mode change करना होगा आपके पास USB है screencast है HDMI है AV है मैं HDMI से laptop को connect करता हूँ और यह देखे laptop connect हो गया हमारा यहां पर laptop है एक गाना मैं यहां पर प्ले करता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसका quality तो यह देखे गाना जो है project होने लगा और sound भी आता है इसमें speakers भी दिया गया है और 4 ohm और 3 watt का speaker है यह देखे आवाल की quality और video quality दिवाल पर मैं अभी light को off करूँगा यह light on है हमारे room में इसलिए ऐसा आ रहा है फिलहाल मैं आपको light off करके भी आपको दिखाता हूँ तो यह देखे लाइट मैं off कर दिया और इस तरीके से आपको कुछ quality दिख रहा होगा तो I hope कि आपको यह quality अच्छा लग रहा होगा aspect ratio of 16.9 या 4.3 कोई बिस्तमाल कर सकते हैं और up to 5 meter तक आप इसे project कर सकते हैं दिवाल पे बोड पे या फिर कपड़े पे तो जिसमें भी आप चाहें वह कर सकते हैं lamp life जो है 40,000 hours है दोस्तों यह काफी होता है 40,000 hours और मुझे लगता है कि यह projector इस रेंज में काफी बहतर है इसके अलावा यहां पर आप बात करें menu में तो आपके बास और option मिलता है जिसमें कि आप जाके यह भी कर सकते हैं settings में जाके और भी चीज़ें आप परस्नलाइज कर सकते हैं contrast, brightness, color, sharpness यह सारा चीज़ें कर सकते हैं sound को भी आप यहां पर adjust कर सकते हैं और भी settings है जो कि आप कर सकते हैं इसके लावा चलिए आपको हम smart phone से भी connect करके दिखाते हैं और screencast करके दिखाते हैं तो यह देखे screencast mode में आपको smartphone पर जाना होगा और screen जो यह दिखा रहा है आपको दिवाल पर वो चीज़े आपको फॉलो करना होगा connect हो जागा Wi-Fi से connect कीजिए और अपना mobile data on कीजिए इसके अलावा आप देखिए यहां पर फोटो वीडियो आप देख सकते हैं YouTube मैंने खोला यहां पर यह चल रहा है YouTube तो यह सारी चीज़ें आपको यहां पर देखने को भी लेंगी तो दोस्तों आपने देखा यह जो आवाज आ रहा और फिर तो कहना ही नहीं है लाइट आफ कीजिए और मजे कीजिए दोस्तों यह जो प्रजेक्टर है ब्लिट्स उल्फ का यह मुझे बैंगूड द्वारा भीजा गया है और दोस्तों आप चाहें तो आप इसे पर्चेस कर सकते हैं बैंगूड से और मेरे नीचे description में लिं लाइगा तो आप चेकाउट कीजिए और अच्छा लगा इस प्रजेक्टर को इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दुस्तों के साथ शेयर कीजिए और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इंजुआई कीजिए वीडियो को बहुत बहुत सुक्रिया